तो मैं शिवम स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Shivam tutorial में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं AKU का ग्रेड कार्ड के बारे में। दोस्तों आप लोग सेमेस्टर एग्जाम देते हैं, उसके बाद आपका रिजल्ट आता है। दोस्तों उसके बाद आपको यूनिवर्सिटी की तरफ से एक ग्रेड कार्ड दिया जाता है सेमेस्टर के लिए, वो हर एक सेमेस्टर में आते रहता है और उसी को मैं आज दिखाऊंगा कि आपको कैसा होता है और इसका क्या उपयोग होता है और दोस्तों उसे हम कैसे डाउनलोड करेंगे, तो इसकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो दोस्तों आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारा जो ग्रेड कार्ड होता है AKU यूनिवर्सिटी का वो किस तरह का होता है। दोस्तों AKU का जो ग्रेड कार्ड है वो इस तरह का होता है और एक ये प्रोविजनल ग्रेड कार्ड होता है, ओरिजिनल ग्रेड कार्ड होता है। दोस्तों इसमें देखिए आपका जो नेम है वो यहाँ पे शो करेगा, यहाँ पे फादर्स नेम नीचे में रहेगा और कॉलेज का यहाँ नाम रहेगा, फिर यहाँ कोर्स का नाम है वो यहाँ शो करेगा। उसके बाद इधर रजिस्ट्रेशन नंबर है और मदर्स नेम है, वो सारा डिटेल्स यहाँ पे आपका पर्सनल रहेगा। और दोस्तों नीचे में फिर आपका सेमेस्टर का जो एग्जाम हुए थे उसका पूरा मार्किंग सिस्टम रहता है। अब देखिए रोल नंबर कितना था वो रहेगा, एग्जाम कब हुए थे वो रहेगा, आपका एसजीपीए कितना आया था वो रहेगा, सीजीपीए कितना था वो रहेगा और टोटल क्रेडिट कितना था वो रहेगा। दोस्तों यहाँ देखिए आपका ऊपर में थ्योरेटिकल का जो इंटरनल कितने नंबर मिले हैं वो रहेंगे, एक्सटर्नल कितना आया है वो रहेगा, फुल मार्क्स कितना था वो रहेगा। और दोस्तों उसके बाद में आपका इधर ग्रेडिंग रहता है। उसके बाद नीचे प्रैक्टिकल का देखिए वो सारा डिटेल्स यहाँ पे शो करेगा। तो आपको सारे सेमेस्टर का इस तरह का एक रिजल्ट बना करके यूनिवर्सिटी है वो देते ही है और इसे हम लोग ग्रेड कार्ड कहते हैं। तो दोस्तों इसमें अगर आपका फर्स्ट सेमेस्टर क्लियर हो गया है तो आपको इस तरह का ग्रेड कार्ड मिल जाएगा और जब सेकंड सेमेस्टर आप पास करोगे तो नीचे फिर से एक सेमेस्टर का ऐड हो जाएगा। उसी तरह से जब आप आगे बढ़ते जाओगे अपने सेमेस्टर में तो आपको यहाँ पे ग्रेड कार्ड मिलते जाएगा और इस तरह का नीचे ऐड होते जाएगा। दोस्तों इसमें बहुत सारा डिटेल्स आपको अच्छे से बना करके दिया हुआ रहता है। और दोस्तों अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि जब हमारा रिजल्ट है ही तो हम इसे अपने पास क्यों रखें, तो रिजल्ट से काफ़ी अलग होता है। रिजल्ट में बहुत सारे डिटेल्स हैं वो नहीं रहते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको दिखाया जाता है। आप तो इतने ढंग से आपको एक पेपर पे मिल जाता है सारे सेमेस्टर का रिजल्ट, तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। देखते हैं इस ग्रेड कार्ड का हम क्या उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों ये रिजल्ट से कैसे डिफरेंट होता है, तो देखिए सबसे पहले आपको जब भी सीजीपीए से परसेंटेज पूछेगा कि आपका परसेंटेज में कितना रिजल्ट है, सीजीपीए तो सबको आपको रिजल्ट पे शो ही करता है, लेकिन जब भी परसेंटेज की बात आएगी तो वे आपको ग्रेड कार्ड ही बताएगा। दोस्तों फार्मूला मिल जाएगा जिससे आप सीजीपीए से परसेंटेज कन्वर्जन कर सकते हो, लेकिन ये हर एक यूनिवर्सिटी के लिए डिफरेंट हो सकता है। तो दोस्तों जब भी आपको अपना परसेंटेज चाहिए तो आप अपना ग्रेड कार्ड को देखें, ग्रेड कार्ड पे जो यूनिवर्सिटी है वो खुद बना करके देती है। तो आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी ने तो ऑफिशियल नोटिस जारी करके बता दिया है कि इसके लिए कोई भी फार्मूला मान्य नहीं है, जो भी यूनिवर्सिटी के द्वारा दिया जाता है परसेंटेज वही सही है। तो आप भी इसे फॉलो करें, जब भी आपको परसेंटेज की ज़रूरत पड़े आप अपना ग्रेड कार्ड को निकालें। आपका ये इधर मार्किंग का पूरा सिस्टम रहता है, फर्स्ट से एट सेमेस्टर तक के लेकर के आपको यहाँ पे फुल मार्क्स कितने थे, आपको फिर मार्क्स कितने मिले हैं, उसमें पूरा डिटेल्स रहता है, टोटल मार्किंग का पूरा सिस्टम है। तो दोस्तों ये आपके लिए काफ़ी यूजफुल होता है। उसके जब कभी आप इंटरव्यू के लिए जाते हो तो वहाँ पे आपको ग्रेड कार्ड की ज़रूरत पड़ती है, तो आप इसे दिखा सकते हैं। उसके बाद आप कहीं जॉब के लिए अप्लाई करते हो तो वहाँ पे आपको ग्रेड कार्ड मांगा जाता है, तो उसे आप अपलोड कर सकते हो। ये ग्रेड कार्ड हर एक स्टूडेंट के पास होना चाहिए जो भी लोग अभी पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये काफ़ी काम की चीज़ है। और जैसे जैसे आप सेमेस्टर पास करते जाओगे आपका ग्रेड कार्ड है वो अपडेट होते जाएगा। तो दोस्तों अब हम लोग देखते हैं कि इसे हम लोग डाउनलोड कहाँ से करेंगे। दोस्तों AKU का ग्रेड कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल पे जाना है। यहाँ पे आपको सर्च करना है AKU स्टूडेंट लॉगिन। दोस्तों ये वही साइट है जिससे आप फॉर्म भरते हैं, यानी कि एग्जाम का जो फॉर्म है वो फिलअप करते हैं। वहाँ पे देखिए इस तरह का लिंक ओपन होगा। यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर में है एग्जामिनेशन मैनेजमेंट सिस्टम, आपको इस पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक और न्यू पेज होगा। यहाँ पे आपको स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे ऊपर में रजिस्ट्रेशन नंबर और नीचे में आपको पासवर्ड डालना होगा। आप जो भी आईडी पासवर्ड आपके पास है उसके थ्रू लॉगिन हो जाइए। अगर आपके पास आईडी पासवर्ड नहीं है तो आप फॉरगेट पासवर्ड करेंगे तो आपका आईडी पासवर्ड है वो जनरेट हो जाएगा। और दोस्तों अगर नहीं होता है तो फिर आपको कॉलेज से कांटेक्ट करना पड़ेगा, कॉलेज वाले आपको अपना पासवर्ड है वो दे देंगे। यहाँ पे इंटर कर जाना है। दोस्तों जैसे ही इंटर करेंगे आपको इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए कॉर्नर में स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन है। स्टूडेंट लॉगिन के नीचे आप देखेंगे तो स्टूडेंट का ग्रेड कार्ड है, स्टूडेंट का एप्लीकेशन फॉर्म एंट्री है, स्टूडेंट प्रोफाइल है, व्यू आंसर स्क्रिप्ट है। तो ऊपर में आपको स्टूडेंट ग्रेड कार्ड है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। करेंगे तो आपके साथ इस तरह का पेज ओपन होगा ग्रेड कार्ड प्रिंटिंग का। तो यहाँ पे देखिए आपको सेमेस्टर सेलेक्ट करना है। सेमेस्टर आपका जो भी है फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ, वो आप सेमेस्टर वाइज भी डाउनलोड कर सकते हैं अगर अवेलेबल होगा तो। कभी-कभी होता है कि सेमेस्टर वाइज ब्लैंक रहता है, लेकिन जब ऑल आप करेंगे तो सारा सेमेस्टर का एक में ही प्रिंट हो जाएगा। और यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपका ग्रेड कार्ड है वो नीचे डाउनलोड हो जाएगा। और उसके बाद आप चाहे तो इसका यूज कर सकते हैं या फिर अपने पास रखे रहें, जब भी ज़रूरत पड़े आप उसे यूज करें। तो दोस्तों ये बहुत ही सिंपल स्टेप है, आप चाहे तो सेमेस्टर वाइज करें या फिर एक ही साथ सारे सेमेस्टर का करें, तो ये आपके लिए यूजफुल होगा। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए आप ज़रूर कमेंट करें। Thank you.